Hello doctors, ये मेरे यानी डॉक्टर SAMEEN MANSURI के China Officinalis यानी Cinchona के Mind Rubrics का चौथा और आखिरी वीडियो है। पिछले तीन वीडियोस में हमने सीखा कि कैसे अपनी फैंसीफुल विशेस के नाकाम होने पर चाइना पेशेंट कंटेम्पचुअसली बिहेव करता है और अपने दुश्मनों को वेक्स करके बदला लेने की कोशिश में लगा रहता है। Indifference, apathy to everything, indifference, apathy to drinking and indifference, apathy to eating. अब Cinchona पेशेंट को किसी भी चीज़ में कोई इंटरेस्ट महसूस नहीं होता। जो पेशेंट कभी गवर्नमेंट, ग्रीडी और बुलेमिक था, अब खाना पीना लगभग छोड़ देता है। अब उसे खाना मिले ना मिले, भोजन स्वादिष्ट हो ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे मानो पेशेंट की भूख प्यास ही खत्म हो गई हो। Indifference, apathy, periodical, anger alternating with indifference and irritability alternating with indifference. China दवाई की पीरियोडिसिटी माइंड में भी दिखाई देती है, इसलिए पेशेंट एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए इंडिफरेंट हो जाता है और फिर पहले की तरह बिहेव करने लगता है या फिर गुस्सा और चिड़चिड़ापन महसूस करता है। एग्जाम्पल वन, पेशेंट ने कहा, मेरी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, इसलिए मुझे बहुत गुस्सा आता है। फिर कुछ समय बाद मैं यही सोचता हूँ कि बीमारी को ठीक होना होगा तो ठीक हो जाएगी, वरना ठीक नहीं होगी। फिर मैं अपनी तकलीफ के बारे में सोचना बंद कर देता हूँ, लेकिन अगर बीमारी का ख्याल दिमाग में आया तो मुझे दोबारा गुस्सा आ जाता है। एग्जाम्पल टू, पेशेंट बोला, जब बच्चे बात नहीं सुनते तो मैं चिढ़ जाता हूँ। मैं इनके भले के लिए कह रहा हूँ, लेकिन जब इनको खुद परवाह नहीं है तो फिर मैं यही सोचता हूँ कि भाड़ में जाए ये लोग। फिर मैं उनकी तरफ ध्यान देना ही बंद कर देता हूँ। लेकिन अगली बार जब मैं उन्हें कोई बात कहता हूँ और वो लोग बात नहीं मानते तो मैं फिर से चिढ़ जाता हूँ। Indifference, apathy to pain, indifference, apathy, taciturn and indifference, apathy with weakness. China patient अपनी तकलीफों को लेकर भी एपैथेटिक हो जाता है और कुछ भी कहने के बजाय चुप रहता है। कभी अपनी कमजोरी को लेकर इरिटेट हो जाने वाला पेशेंट अब वीकनेस की तरफ ध्यान देना ही बंद कर देता है। एग्जाम्पल, पेशेंट ने कहा, डॉक्टर तकलीफ बहुत ज़्यादा हो रही थी, बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया था और कमज़ोरी भी महसूस हो रही थी, लेकिन मेरी एक अर्जेंट मीटिंग थी तो मैंने सोचा पहले वो काम अटेंड करता हूँ, फिर तकलीफ़ के लिए दवाई लेने जाऊँगा। यहाँ पेशेंट के लिए उसकी कमज़ोरी और अनबेरेबल सफरिंग यानी पेन से ज़्यादा ज़रूरी मीटिंग थी, इसलिए पेशेंट अपने एलिमेंट्स को लेकर इंडिफरेंट था।
Indifference, apathy with sadness and sadness, stiffness from single remedy China. Materia Medica Pura में लिखा है, on rising from sleep in the morning and from the midday sleep, a paralytic stiffness of all the limbs that causes dejection of mind. Cinchona patient indifferent और सैड यानी उदास हो जाता है। हाथ पैरों में हो रही जकड़न की वजह से जब पेशेंट कुछ कर नहीं पाता और खुद को अपाहिज महसूस करता है तो ये बात भी उसे दुखी और मायूस कर देती है। पैरालिटिक स्टिफनेस मेंटल लेवल पर भी हो सकती है, जहां पेशेंट को मानसिक रूप से ये लगे कि वो चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहा है क्योंकि सब कुछ जकड़ गया है। ये रूब्रिक पेशेंट के हिंडर्ड और इम्पोटेंट वाली फीलिंग को भी दर्शाता है, लेकिन यहाँ पेशेंट चिड़चिड़ापन महसूस करने के बजाय मायूस हो जाता है। Indifference, apathy to making money, laziness physical and laziness with sleepiness. Cinchona patient जो अब तक एयर कासल्स बना रहा था, अब पैसे कमाने को लेकर भी पूरी तरह डिसइंटरेस्टेड हो जाता है। एग्जाम्पल, पेशेंट ने कहा, डॉक्टर साहब इतनी कमजोरी हो रही है कि काम पर भी नहीं जा रहा हूँ, भले फिर मालिक पगार काट ले। शरीर में काम करने की इच्छा ही नहीं होती, बल्कि सुस्ती महसूस होती है। कोई काम एकदम ज़रूरी हो तो ही करता हूँ क्योंकि मुझे नींद आती है। बस यही मन करता है कि कोई काम ना करूँ और सारा दिन सोता रहूँ। Loathing at life, loathing at work and morose sulky with aversion to work. Loathing मतलब किसी बात से ऊब जाना, यानी अब उस काम को करने में कोई दिलचस्पी बाकी नहीं रहती क्योंकि पेशेंट को यही लगता है कि वो काम करने से क्या होने वाला है। एग्जाम्पल, पेशेंट बोला, जब सपने पूरे करने में इतनी रुकावटें हों तो फिर जीने से क्या फ़ायदा। ये जो काम भी मैं कर रहा हूँ इससे भी करके क्या हासिल होने वाला है। रिलेटिव्स ने बताया कि पेशेंट बस गुमसुम चुपचाप बैठा रहता है और उसका काम में मन नहीं लगता। Fear trifles about and cares worries full of trifles about. अब बिना काम के Cinchona पेशेंट मामूली बातों को लेकर डरने लगता है और ज़रूरत से ज़्यादा फिक्र करने लगता है। एग्जाम्पल, पेशेंट के रिलेटिव्स ने बताया कि पेशेंट छोटी-छोटी बातों को लेकर डर जाता है। फियर ऑफ चिकन्स। चिकन शब्द के दो मतलब हैं। पहला, चिकन यानी मुर्गी का बच्चा। ये एक ऐसा पक्षी है जिसे किसी को डर नहीं लगता, लेकिन चाइना पेशेंट को इससे भी डर लगता है, जो पेशेंट के फियर ट्राइफल्स अबाउट वाले रूब्रिक की इंटेंसिटी दर्शाता है।
दूसरा, इंग्लिश लैंग्वेज में चिकन वर्ड एक डरपोक इंसान के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिसमें हालात का सामना करने का दम नहीं होता। तो चाइना पेशेंट ऐसी चीज़ों से भी डर जाता है जिससे कोई भी नहीं डरता, और वो ऐसे लोगों से भी डरता है जो उसी की तरह कायर और बुजदिल होते हैं। Fear of dogs at night. Doctor Hering's guiding symptoms में लिखा है dread of dogs and other animals at night. तो Cinchona पेशेंट को रात के समय कुत्ते के अलावा दूसरे जानवरों से भी डर लगता है। Sympathetic, compassionate to towards animals. ये भी कॉन्ट्रास्टिंग rubrics हैं कि जहां एक तरफ चाइना पेशेंट लोगों से बदला लेने के लिए उनकी फीलिंग्स को हर्ट करता है, वही दूसरी तरफ खुद को चिकन, डॉग्स और अन्य जानवरों से बचाने के लिए वो उनसे बेहद हमदर्दी और रहमदिली से पेश आता है। पेशेंट को ये पता है कि डॉग्स जैसे जानवर सहानुभूति मिलने पर चोट या हमला नहीं करते हैं और इस तरह पेशेंट उनसे मन मुताबिक काम करवा सकता है। Fear of people, anthropophobia, fear approaching of others lest he be touched. Cinchona patient को अब लोगों से भी डर लगने लगता है और वो किसी को भी अपने नज़दीक नहीं आने देता कि कहीं कोई उसे छू ना ले। यहाँ छूना मतलब टच सिर्फ फिजिकली ही नहीं बल्कि मेंटली भी एप्लीकेबल है। एग्जाम्पल, पेशेंट बोला, डॉक्टर जब से तबीयत ख़राब हुई है तब से मैंने सबको खुद से दूर कर दिया है। ये लोग मेरे पास आकर कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं जो मुझे हर्ट कर जाती है। इन्हें मेरी दुखती रग पर हाथ रखने की आदत है, इसलिए मैं इन्हें दूर से देखकर ही परेशान हो जाता हूँ। फियर ऑफ नेव्स। नेव एक बेईमान, बदमाश और धोखेबाज इंसान होता है। तो चाइना पेशेंट खुद अनसिम्पैथेटिक, अनस्क्रूप्यूलियस और मॉरल फीलिंग वांट ऑफ वाला व्यक्ति होने के बावजूद अपने जैसे कपटी और धूर्त लोगों से डरता है। Delusions, life is a burden, anxiety inconsolable, anxiety with suicidal disposition, inconsolable even to suicide, and suicidal disposition from sadness. China patient को उसकी ज़िंदगी एक बोझ लगने लगती है। चिंताएं उसे इस हद तक परेशान करती हैं कि किसी के लाख समझाने पर भी उसका दुख कम नहीं होता, बल्कि कॉन्सोलेशन से उसकी तकलीफें और बढ़ जाती हैं। ऐसी निराशाजनक स्थिति में उसके मन में आत्महत्या करने की स्ट्रांग इच्छा महसूस होने लगती है।
Suicidal disposition evening and suicidal disposition night. जो Cinchona पेशेंट कभी इवनिंग और नाइट में आइडियाज़ आने पर थियोरीज और प्लान्स बनाता था, अब उसी समय पर अपनी जान देने का प्लान बनाता है। रात के समय कोई उसे बचाने नहीं आएगा, इसलिए वो ऐसे शांत और एकांत माहौल में खुदकुशी करने की कोशिश करता है। Suicidal disposition by hypochondriasis. China patient imaginary illness के बारे में सोच सोच कर खुद को अपनी लाइफ का दी एंड करने के लिए उकसाता है। एग्जाम्पल वन, एक औरत ने तीन डॉक्टर्स कंसल्ट किए और उसके क्लिनिकल एग्जामिनेशन और इन्वेस्टिगेशंस की रिपोर्ट्स भी नॉर्मल हैं। वो बोली, डॉक्टर, सांस लेने में तकलीफ हो रही थी तो लगा कि कहीं ये कोविड निमोनिया तो नहीं। शरीर गर्म लगता है तो डर लगा कि कहीं ये मलेरिया का बुखार तो नहीं। कभी कड़क संडास हुआ तो लगता है कि पाइल्स हो गया क्या। ऐसी बीमारियों का डर लेकर जीने से तो बेहतर है कि खुदकुशी कर लूं। एग्जाम्पल टू, पेशेंट ने कहा कि सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल होने के बावजूद वो बार-बार ऐसा सोचते रहता है कि उसे हार्ट अटैक हो जाएगा या उसका S P O two fifty के नीचे गिर जाएगा या उसे ब्रेन ट्यूमर हो जाएगा, ताकि एक दिन उसे इनमें से कोई एक जानलेवा बीमारी हो जाए और वो मर जाए। यहाँ सेहतमंद होने के बावजूद पेशेंट काल्पनिक बीमारियों के बारे में सोच सोच कर खुद को मौत की तरफ ढकेलने की कोशिश कर रहा है। Bed jumps out of, wants to destroy himself but lacks courage. Single remedy, China. Suicidal disposition with fear of an open window or a knife and fear of his own impulses. एक तरफ चाइना पेशेंट खुद को तबाह और बर्बाद करना चाहता है, लेकिन उसमें ऐसा करने की हिम्मत नहीं होती। आत्महत्या करने की इच्छा होने के बावजूद खुली खिड़की या चाकू देखकर वो डर जाता है कि जोश में आकर वो कहीं कोई ऐसा कदम ना उठा ले जिसके लिए उसे बाद में अफसोस करना पड़े। एग्जाम्पल, पेशेंट ने कहा कि एक दिन उसने फैसला किया कि आज वो जान देकर रहेगा। अचानक बिस्तर से उठकर जैसे मानो आलस छोड़कर जोश में आ गया और वो रेल की पटरी पर जान देने के लिए पहुंच भी गया, लेकिन तेजी से आ रही ट्रेन को देखकर उसके सामने जाकर जान देने की उसमें हिम्मत नहीं हुई और वो घर वापस आ गया। तो ये China Officinalis के माइंड rubrics का चौथा और आखिरी पार्ट था। मैंने अपने Cinchona videos part one, part two और पार्ट थ्री के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, तो उसे भी आप देख सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो या होम्योपैथी से जुड़े आपके कोई भी सवाल हो या आप फीडबैक देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में बताएं। मैं आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you for watching.